दो साइंटिस्टों को पता चलता है कि चंद्रमा की सतेह पर हीरो का धेर है तो उसे पाने के लिए वहकालिया और ललन को जबरदस्ती रॉकेट में पुठा कर चंद्रमा की तरफ रवाना कर देते हैं अरे साइंटिस्टों तुम्हारा नास मिटे हमें फिर से मौत के मुझ में फेश दिया अरे मर गए रहे ललन भाई चंद्रमा पर वह चुडएल हमारा इंतजार कर रही होगी हमारे वहां पहुंसते ही वह चुडएल हमें कच्छा ही खा जाएगी अरे कालिया भाई कृपा करक मुझे कुछ सूच ने दो फिर थोड़ी देर में वह लोग चंद्रमा पर दुबारा पहुंच जाती है फिर उनका रॉकेट चंद्रमा पर उतर जाता है वह चुडएल बाहर ही खड़ी होती है राजा जी आप वापिस आ गये मुझे पता था आप वापिस जरूर आएंगे आखिर मेरा प्यार आपको वापिस खी छी लाया ना अब जल्दी बाहर आईए ना मुझे से और इंतजार नहीं होता अरे कालिया भाई ये तो मुझे अपना राजा समझ रही है मेरी तुल्चा बती आगई अब क्या करूँ लललन भाई यही सही मौका है अपनी दोस्ती सा करने का कृपा करके तुम बाहर चले जाओ तुम्हें पाकर इस चुडैल की मनो कामना पूरी हो जाएगी जिससे मेरी जान बच जाएगी तेरा नास मिटेर एकालिया मुझे बाहर मरने के लिए भेज रहा है मैं कहीं नहीं जाने वाला अगर ये मुझे अपना राजा समझ क खा गई तो मैं तुझे भी अपने साथ लेकर मरूँगा फिर वह चुडैल जोर जोर से रॉकेट की खिड़की पर हाथ बारने लगती है एह जल्दी बाहर आजा नहीं तो मैं ये खिड़की को तोड़ दूगी अब मुझसे और इंतजार नहीं होता ललन भाई अगर इसने रॉकेट की खिड़की को तोड़ दिया तो ये रॉकेट वापस प्रित्वी पर जाने लायक नहीं बचेगा और हम हमेशा हमेशा के लिए यहां चंद्रमा पर ही फस जाएंगे और ये ऑक्सिजन भी जादा दिनों तक नहीं चलने वाली कोई तो तरकीब लड़ाओ अरे त तुम फिक्र मत करो जब तक हम इस रॉकेट के अंदर है ये चुड़ैल हमारा कुछ नहीं बिगार सकती रॉकेट की खिड़किया बहुत मजबूत होती है ये चुड़ैल उसे तोड़ नहीं पाएगी फिर चुड़ैल बहुत देर तक खिड़की पर अपना हाथ पीटती रहती है लेकिन रहकाच को तोड़ नहीं पाती मैं भी देखती हूँ तुम दोनों कब तक बाहर नहीं आओगे तुम मुझे जितनी देर तड़पाऊगे मैं तुम्हें उतना ही तड़पा तड़पा कर मारूंगी फिर इतना बोलकर वे वापिस अपने गड़े में चली जाती है साइंटिस्ट भाई हमारी जान बचा लो कृपा करके इस रॉकेट को वापस बुलाने वाला बटन दबा दो वह चुडैल तो बाहर ही खड़ी हुई है अब हम क्या करें देखो कालिया रोने धोने से कुछ नहीं होने वाला रोकेट को चांद पर भेजने में हमारा बहुत सारा पैसा खर्च हो गया है अब तुम्हें किसी भी हाल में वहां से हीरे लाने ही होंगे वरना वहीं मरने के लिए तैयार हो जाओ अरे नास मिटे साइंटिस्ट इस उम्र में तु हीरों का क्या करेगा क्यों हमें मरवाने पर तुला हुआ है अगर मैं जिन्दा बच कर वापस धर्ती पर आ गया ना तो तुझे नहीं छोड़ूंगा अरे नास मिटे साइंटिस्ट बटन दबादे कोई पाइदा नहीं है कालिया भाई जब तक हम वह हीरों को हासिल नहीं कर लेते वह इस रॉकेट को वापस नहीं बुलाने वाले अब हमें वह हीरे हासिल करने ही होंगे फिर वह दोनों थोड़ी देर तक वहीं रॉकेट में इंतिजार करते है कालिया भाई बहुत देर हो गई लगता है वो चुडैल अपने गढ़े में जाकर सो गई है यही सही मौका है हम जल्दी से जाकर वो सारे हीरे बटोर लेते हैं ठीक है भाई ललन वैसे भी हमारा मरना तो तैही है चलो जो होगा देखा जाएगा कालिया भाई रास्ता साफ है फिर वह दोनों रॉकेट का दर्वाजा खोल कर बाहर निकल जाते हैं फिर वह जल्दी जल्दी सारे हीरे एक ठैले में भर ले अरे वावा यहां तो बहुत सारे हीरे हैं हम तो माला माल हो गए अरे भाई जादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है हमारे धर्ती पर पहुंसते ही ये सारे हीरे बह साइंटिस्ट ले लेंगे ऐसे कैसे ले लेंगे हम कोई पागल है जो यहाँ अपनी ऐसी तैसी करवा रहे हैं मैं ये हीरे उन्हें नहीं देने वाला फिर उनकी आवाजों सुनकर उस चुरल की मीन खुजाती है अरे ललन भाई हीरे छोड़ो और पीछे दखो तुम्हारी अम्मा पीछे खड़ी है अरे भागो अरे अपनी अपनी जान बचा कर भागो अरे मर गए रे बुढ़े साइंटिस तेरा नास मिटे आस तो तु हमें मरवा कर ही छोड़ेगा अरे कालिया भाई मेरे लिए रुको मुझे भी रॉकेट के इंदर आने दो अरे बच गए रे आस तो हम माला माल हो गए ये देखो ललल भाई अब की बार मैंने सारे हीरे अपने साथ उठा लिए है हमारा काम फूरा हो गया ए मुर्खो तुम्हें क्या लगता है अरे भाई ललला ने इस चुड़ायल को छोड़ो और जल्दी से उन साइंटिस्टों को फोन मिलाओ हेलो हेलो साइंटिस्ट जी हमने आपका काम कर दिया है हमने सारे हीरे इकठा कर लिए है अब आप जल्दी से हमें बापस धर्ती पर बुला लो हम तुम्हारा विश्वास कैसे कर ले कि तुमने सारे हीरे इकठे कर लिए है पहले हमें हीरे दिखाओ अरे नास मेटे बुड़े साइंटिस्ट ले देख ले हीरे होगे तसल्ली चल अब जल्दी से वह बटन दबा फिर वह साइंटिस्ट रॉकिट को वापस बुलाने वाला बटन दबा देती है नहीं ऐसा नहीं हो सकता मैं तुम्हें ये सारे हीरे नहीं ले जाने दूँगी अरे मर गए रहे ललन भाई वह दोखो वह चुड़ाल तो खिड़की से चिपक गई अब क्या करें अरे मर गए रहे मुझे तो लगता है अब ये चुड़ाल हमारे साथ धर्ती पर पहुंच जाएगी अरे क्या हुआ ये कैसी आवाजे हैं आखिर वहाँ हो क्या रहा है अरे साइंटिस्ट भाई बहुत बुरी खबर है हीरों के साथ साथ तुमहरी इम्मा भी हमारे साथ धर्ती पर आ रही है अब क्या करें वह चुड़ाल रोकेट की खिड़की पर चिपक गई है अरे ये कैसे हो सकता है आखिरकार वह चुड़ाल ऐसे कैसे कर सकती है उसे तो अभी तक मर जाना चाहिए था अब हम क्या करें दॉक्टर रिचर्ड दॉक्टर कुमार ये चुड़ाल अगर धर्ती पर पहुच गई तो सबसे पहले हमें ही अपना शिकार बनाएगी अगर हम संदा ही नहीं बचेंगे तो उन हीरों का क्या क्या करेंगे हम इस रॉकेट को वापस धर्ती पर नहीं भुला सकते अरे साइन्टिस्टों तुमारा नाज मिटे क्या गुटर गुं कर रहे हो अब तो हमने तुमारा काम भी कर दिया अब हमें वापस धर्ती पर आने दो अब कोई फाइदा नहीं है कालिया भाई ये साइन्टिस्ट जानते हैं अगर इस रॉकेट के साथ-साथ ये चुडैल भी धर्ती पर पहुँच कई तो सबसे पहले ये चुडैल उन दोनों को ही खाएगी अब हमारा मरना तो तै है साइन्टिस्ट भाई हमारे साथ ऐसा मत करो करपा करके हमें वापस धर्ती पर आने दो नहीं नहीं कालिया हमें माफ कर दो हमें उस चुडैल के हाथों मरने का शौक नहीं है अब तुम वापस धर्ती पर आने के सपने छोड़ दो अरे ललन भाई अब हम क्या करें ये हमें धर्ती पर नहीं आने देंगे चौक्टिर कुमार अगर ये इसी रफ्तार से आगे बढ़ते रहे तो ये जरूर खुद बखुद पृथुई के वायू मंडल में घुश जाएंगे और हमारे ना चाहते हुए भी यहां धर्ती पर पहुँच जाएंगे हमें इन्हें यहां आने से रोकना होगा एक खाम करो इस रॉकेट की दिशा मंगल ग्रह की और मोड़ दो इसी में हमारी भलाई है साइंटिस्ट भाई अब तुम हमारे साथ क्या करने वाले हो देखो ललन अब हम तुम्हें धर्ती पर नहीं आने दे सकते इसलिए हम तुम्हारे रोकेट की दिशा मंगल ग्रह की तरफ मोड़ रहे हैं हमें माफ कर दो हमारे पास और कोई चारा नहीं है अरे रास मिटे अब हमें मंगल ग्रह पर क्यों भेज रहा है हम महां क्या करेंगे अरे मर गरे अब तो हमारा मरना पक्का है अरे ललन भाई हम इस दुनिया के पहले व्यक्ति होंगे जो मंगल ग्रह पर अपनी जान देंगे फिर वे साइंटिस्ट उनके रोकेट की दिशा मंगल ग्रह की ओर मोड दीती है फिर उनका रोकेट मंगल ग्रह पर उतर जाता है बधाए हो ललन और कालिया तुम दोनों पहले व्यक्ति बन गए हो जो मंगल ग्रह तक पहुचे हो रे कमबखत साइंटिस्ट हमें हमारे मरने की बताई दे रहा है हम यहां इस चुड़ायल के साथ क्या करें ये भी तो बता ये चुड़ायल हमारे बाहर निकलने का बेसबरी से इंतजार कर रही है कालिया भाई हमारी ऑक्सीजन भी खतम हने वाली है अब क्या करें ललन भाई अब हमारे पास कोई रास्ता रही है अब हमारा मरना तै है साइन्टिस्ट भाई, हमारी ओक्सीजन कुछ ही घंटों में खत्म होने वाली है, अब हम क्या करें? अगर आप इसका पार्ट थ्री देखना चाहते हैं, तो कमेंट में जरूर बताईए, मुझे अगला भाग बनाने में बहुत खुशी होगी